एक हेलो फेंट्स क्या आपने कभी सोचा है कि एसेंच्छल वयल्स से हम घर ऑफिस एफेक्टर का वास्तूर सही करके प्रोस्पेर्टी और वेल्थ हासिल कर सकते हैं तो चलो आज समझते हैं कि इन एसेंच्छल वयल्स का वास्तूर में कैसी उज़ किया जाता है पहले हम के श्री सुक्तम नायंति शुलूक में महालक्षमिद को प्रसंद करने के लिए कुछ सुगन्दों को अग्योप बताया है वास्तू शास्त्र का रिलेशन डिफरेंट डिरेक्शन और उनकी एनर्जिस से हैं और इन एनर्जिस को बैलन्स करके हम वास्तू को सही कर सकते हैं जैसे कि आप लोग जानते हैं शंक की दोनी से, कला थेरिपी या डिफरेंट मेटल्स और हवन से हों वास्तू दोश को सही करते आ रहे हैं ऐसा ही एक वैदिक परमपरा एसंचल वैल्स की है जिसकी सुगन से घर की सुख, सम्रिदी और वास्तू दोश को सही किया जा सकता है वास्तू का प्रिंसिपल पाँच तत्व पर काम करता है जैसे आकाश, पृत्वी, जल, वायो और अगली और इन तत्वों का हमारे काम, सभाव, जीमन पर गहरा असर होता है अब हम बात करते हैं वास्तू डिरेक्शन की, वास्तू की आठ में डिरेक्शन होती हैं, जिनको वास्तू शास्त्री ने 16 और 32 थंडों में बात रहे इन ही दिशाओं में से एक दिशा नौत के बारे में आज हम विस्तास से बात करें नौत दिशा जो God of wealth दिशा या कुभेरिस्थान भी बोलते हैं तो इस दिशा की energy को balance करने से prosperity, wealth और अच्छे संदन का सुखता दोता है जैसा कि हमने आपको बताया, नौत दिशा वास्तो के इसाब से एक शुप दिशा मानी जाती है और अगर हम वास्तो की सभी principles को follow करें तो इस दिशा से हम best results ले सकते हैं अगर हमारे घर का main door north facing है तो वह सिर्फ north facing होने से auspicious नहीं माना जाता है दोर का सही पद में होना बहुत ज़रूरी है पांचवे पद में door होना बहुत ज़रूरी है जो कि लॉट कुबेर को represent करता है अगर पांचवे पद में door possible नहीं है तो हम door को third या fourth पद में भी consider कर सकते हैं इसके इलावा north दिशा में living room, drawing room और office बनाना शुफल देता है इस दिशा में जितना ज़्यादा open space रहेगा उतना वास्तु शास्त्र के हिसाब से अच्छा रहेगा और इस दिशा में हमें toilet, shoes, sleepers, पुराना का बार नहीं रखना चाहिए जो कि वास्तु दूश का कानल बढ़ता है और हमें इस दिशा में bedroom बिलकुल अवाइट करें जाए ओफिस की वास्तु की बात करें तो इस दिशा में हमें सबसे अच्छे results के लिए reception, visitors और junior staff का होना शुब माना जाता है और अगर office का main door north facing हो तो north के 34 या पांचवे पजना place कर सकते हैं जैसे कि हमें पहले आपको बताया कि essential oils से वास्तु दूश को ठीक किया जा सकता है अगर आपके घर या office में इस प्रकार का कोई भी वास्तु दूश है तो आप north वास्तु दूश के लिए इस दिशा में कुछ particular essential oils के blends को यूज कर सके वास्तु दूश को सही कर सकते हैं और इन ही principles को follow करते हुए दी पैरकूर ब्रैंड ने natural essential oils के blends अलग अलग दिशाओं के लिए specially craft किया है इन blends को वैदिक literature से प्रेरित होकर essential oils के notes और hints को द्यावन में रखके बनाए गया है दी पैरकूर के not vast essential oils blends के notes में cedarwood है और hints में rosemary, clove, lemon, clary sage और jasmine जैसे essential oils का अगलग percentage में उप्योग किया था वास्तो दोश की negative energies को balance करने के लिए इस blend में different essential oils का उप्योग किया जाता है क्योंकि हर एक essential oils Vedic literature के रूप से different energies और अलग अलग देवों को represent करता है आप इन essential oils के blends को use करके वास्तो दोश की negativity को balance करने के लिए और सही वास्तो को enhance करने के लिए best result दे सकते हैं आप दी पैरा को नौत वास्तो essential oil blend के 4-5 drops humidifier, rediffuser, ceramic diffuser में डालकर घर या office को सुगंदित करके वास्तो दोश को दूर कर सकते हैं इस essential oil blend से आप घर में scented candle भी बना सकते हैं जिसको आप इसी रूप में उप्योग कर सकते हैं और सबसे जुरूरी बात यह है कि आप इस essential oil को नौत दिशाम में ही रख पर यूज करें और इस essential oil blend से लाब उठाने के लिए आप हमारी website theparacore.com पर जाकर purchase कर सकते हैं Thank you friends, मिलते हैं next वीडियो में जिसमें हम आपको आगे अलग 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 पास्तो डिरेक्शन्स राशी और ग्रहू के बारे में बताएंगे कि कैसे आप अलग अलग essential oil blends को यूज करके अपने घर पे best results ले सकते हैं तो वीडियो को लाइक कर लेंजे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंजे Thank you